सब्सक्रार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी YouTube चैनल RNS Education News में सूपर बात गुड मॉर्निंग आप सभी को आप कैसे हैं कमेंट करके जरूर बताएं तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग देर रात को भी वीडियो अपलोड की थी और अब फिर से नई जानकारी लेकर के आया हूं तो दोस्तों परिक्रियादीन जो भरतियां हैं डीपी सी हैं उनको अगस तक पूरा करने के निरदेश ACS मेडम ने दिये हैं अब इसके अलावा एक सो बैतर दंच किसकों के भरती भी की जाएगी पूरा अपडेट क्या भी वीडियो ढला था देर रात को भी उसमें बता थैं कि कल के अखबार में सारी खबरे आ जाएंगा तो यहां पर आप आप लोग देखें एक सो बैतर दंच किसकों की जल्द होगी भरती यह यहां पर अपडेट है दंच किसकों के भरती के लिए प्रदेश में जल्द ही एक सो बैतर दंच किसकों की भरती होगी इसके लिए RUHS को अभरतना भिजवाई गई है RUHS यान की रास्तन हेल्थ यूनिस्टी जो है जैपूर उसके द्वार ये भरती कराई जाएगी दंच किसकों की एक सो बैतर पदों पर चिकित्सा विभाग की ACS सुबरा सिंग ने गुरुवार को विभाग की समिक्षा बैठक के दोरा निया जनकार दी और उन्होंने ये भी बताया है उन्होंने इससे मतलब क्या है जो ACS मेडम है उन्होंने बताया कि एराजपत्रित सोरी समवर्ग की भरतियों को भी अगस्त मा के अंतक पूर्ण किया जाए ये आप लोग देखें ये भी आप लोग देख सकते एराजपत्रित समवर्ग में आपके नर्सिंग और पैरामेडिकल आते हैं ठीक है और वर्तमान भरतिया भी यही चल रहे हैं तो ये आप लोग समझ सकते हैं पांच जो भरतियां हैं परकरियाधिन एराजपत्रित समवर्ग की आती हैं उनको पूरा करने के निर्देश भी यहाँ पर दिये हैं कि अगस्तक इनको पूरा किया जाए वर्स 2023-2024 की DPC के लिए यह था सिकर कलेंडर जारी कर जुलाई महा तक वरिस्तिया सूचिया बनाने और 15 अगस्तक पद्धुनत्य की कारवाई कर लेने का भी निर्देश यहाँ पर दिया गया है तो आप लोग देख सकते हैं जो DPC है उसको भी पूरा करने के निर्देश यहाँ पर दिये गए है और यह DPC है इनको कहा गया कि 31 अगस्तक पूरी कर ली जाए ठीक है साथियो और तीसरा जो अपडेट है 41 मेडिकल अफिशर जिन्होंने जोइन नहीं किया उनको 7 दिन का समय दिया गया है 9 जून तक उनको समय दिया गया है और 9 जून तक वो लोग जोइन नहीं करते हैं तो अगले 15 जून तक जो है यह अभी आने वाला है तब तक आप यह मेरिट लिस्ट है जो वेटिंग लिस्ट है यह जारी की जाएगे डोक्टर्स की तो अच्छा अपडेट है अपने आप में यह बहुत महत्पूर्ण हो जाता है इस एस मेडम के द्वारे चीज़े कई गई है ठीक है दोस्तों तो आप लोग देख सकते हैं 1765 की यह भरती थी 41 लोगों ने जोइन नहीं किया है और यह बड़ी खबर है 102 दन चिकित्सक भरती किये जाएंगे और DPC और जो भरतियां है उनको अगस्तक पूरा करने के निरदेश यहां पे दिये गई है अब साथियो मेरा अपना क्या विचार है वो देखिए सबसे पहले तो देखिए अब डेट एक्स्टेंड ना हो एक पहला वज़े है यह है डेट एक्स्टेंड ना हो दूसरी बात जो कोट का चेरी है ठीक है हाई कोट वगरा में कोई ऐसा गंभीर मामला ना जाए जिससे भरती प्रक्रिया पर कोई इस्टे वगरा ऐसी चीज़े पैदा हो ठीक है अब इस्टे भी दोस्तों ऐसा है कि काविट लगाई गई है लेकिन काविट लगा देने भर से ही चीज़े सोट आउट नहीं हो जाती है मैंने बहुत बार कह कि काविट तोप नहीं है कि भाई वो रोक लेगी हर चीज़ को सबसे पहले है कि ये जो आविदन की जो प्रक्रिया है विशेस करमा बात करूँ है अनो और फार्मा की और एनम की ठीक है इन तीनों की आविदन प्रक्रिया इसी मैने में पूरी हो जाए क्या कौन-कौन सी फोरम भरने की भी और एडिट की भी ये इसी महीने में पूरी हो जाए तो अगस्तक तक तो नहीं खएर साती हो अभी ह OC कोई कुतना ही कहता रहे अगस्तक तक तो नहीं है तो फिर वेरिफिकेशन में भी टाइम लगना है वेरिफिकेशन के बाद प्राविजनल सूची भी होती है posting order भी होते हैं तो ये समय थोड़ा सा लगने वाला है मेरा अपना view है और इसमें कोई किंतु परंतु कहने में नहीं है जून तक ये सारी चीजे पूरी हो आवेदन और edit दो चीजे जून तक पूरी हो उसके बाद 15 जुलाई से पहले अगर list आए और 15 अगस्त एक मैने के दोरान या 20 दिन के दोरान उन सब के verification हो जाए और अगस्त में ही provisional सूची आजाए ठीक है provisional सूची अगर अगस्त अगस्त तक आ जाती है या 10 सितंबर तक भी आजाती है तो भी आप लोगों की posting हो सकती है लेकिन ये दो ड़ाई महीने में जो काम है जुलाई और अगस्त वो 60 दिन बहुत मैत्वन होंगे उन 60 दिन में आप लोगों का verification आप लोगों की provisional सूची अगर ये verification और provisional सूची आप लोगों की अगस्त लास्ट तक या 15 सेप्टेमबर तक भी आ जाती है तो मेरा ये मानना इस पस तोर पर कि ये भरतिया पूरी हो सकती है और भाई अगस्त अगर verification ही चले तो फिर कोई मतलब नहीं रहेगा फिर तो देखिए वो किस्मत की बात है किस करकिस और पल्टेगा है डिया टैल आएगा वो आप लोगों किस्मत तेह करेगे इतना असान नहीं है कि ECS मडम ने कह दिया तो हो जाएगा हाँ फरक बहुत पड़ता है इन चीजों से कि अधिकारी जो जवाब दही से काम करते हैं जो मेदारी से काम करते हैं और भरतियों को लेकर के संजीदा होते हैं तो अच्छा में अपडेट है अपने आप में हलांकि पूरी होना नहीं होना फिर क्याराम वक्त बताएगा इतनी सारी चीजे करनी आभी इनको धन्यवाद जय हिंद जय भारत